अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. खुश आमदीद एक नए व्लॉग के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट Mehwish. तो चलते हैं आज के व्लॉग की तरफ। आज हम बनाने लगे हैं सर्दियों में स्पेशल जो बनती है अंडे की रेसिपी और अंडे और आलू की रेसिपी ना। सो चलते हैं जी वीडियो की तरफ। तो वीडियो में सबसे पहले मैंने यहाँ पे प्याज को ऑयल के अंदर डाल के ना बॉयल कर लिया था और सॉरी फ्राई कर लिया था और उसके बाद आलू को मैंने बॉयल किया था और बॉयल मैंने इतने किए थे कि बस वो लाइट से जो उनका अंदर कच्चापन है ना वो ख़त्म हो जाए। मैंने फुल कुक नहीं किए थे, एक फुल बॉयल होते हैं ना उनको फुल बॉयल नहीं मैंने किया था। उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट इसके अंदर शामिल कर दिया था। अब यहाँ पे मैंने ना लहसुन अदरक लहसुन का पेस्ट और प्याज को अच्छे तरीके से ब्राउन करने के बाद ना यहाँ पे टमाटर शामिल कर दिया है। और टमाटर ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डाल लें, चाहे तो स्किप कर दें। इसके साथ आप जब अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करते हैं ना तो उस वक्त आप बादाम और खशाश भी डाल सकते हैं। इससे ये है कि हाँ आपके जो शोरबे का जायका और भी ज़बरदस्त होगा। मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं थे तो मैंने नहीं शामिल किए। उसके बाद बारी आती है हमारे स्पाइसेस की। तो स्पाइसी स्पाइसेस में यहाँ पे मैंने हल्दी और सुरख मिर्च और नमक डाला था। इसमें बहुत कम स्पाइसेस जाएंगे और बाकी थोड़ा हमारा गरम मसाला जाएगा, एंड पे डालेंगे। और उसके बाद मैंने इसको मसालों को डालने के बाद इनको अच्छे तरीके से भून लिया। यहाँ पे एक बात बताती चलूँ, इसको जितना अच्छा भुना जाएगा आपके अंडे का मसाला और अंडे बन के जो आलू और अंडे हैं ये बन के उतने ही ज़बरदस्त तैयार होंगे। ये सारा मस सारा होता है कि इस सालन की ग्रेवी कितनी ज़बरदस्त है। तो उसके बाद मैंने इसके अंदर शामिल कर लिया है कि आलू और उसके बाद धनिया जो मैंने डाल आलू के ऊपर ही डाल दिया था। और उसके बाद मैंने यहाँ पे चार से पाँच चम्मच के करीब दही का शामिल किए हैं। अब हम इनको फ्राई कर लेंगे और इसको अच्छे तरीके से कुक करने के यहाँ पे इसको भून लेंगे। ज़बरदस्त भूनने के बाद हम लोग इसके अंदर थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे ताकि आलू के अंदर जो कच्चापन था वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। तो मैंने यहाँ पे आप चाहे तो इसका ज़्यादा शोरबा भी बना सकते हैं, तो मैंने हल्का सा शोरबा बनाया था। और फिर इसको ना मैं मेरे ये मैंने थोड़ा सा शोरबे को खुश्क कर लिया था, बिल्कुल ड्राई हो गए थे। और इनको भूनने के बाद देखिए कितने ज़बरदस्त बन के ना ये मेरे आलू तैयार हुए हैं। उनकी ग्रेवी भी इतनी ज़बरदस्त बन के तैयार हुई थी। और इसके अंदर इसके बाद मैंने आप चाहे तो फुल एग भी इसके अंदर शामिल कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे इस तरह से स्लाइसेस में कट कर लिया था और कट करने के बाद इस तरह से मैंने इसको रख दिया था। तो अब बारी आती है इसकी गार्निशिंग की। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्च और उसके बाद धनिया और उसके साथ मैंने यहाँ पे अदरक डाल के ना तो इसको प्लेट को और ज़्यादा खूबसूरत बनाया था। देखें आपकी प्रेजेंटेशन जितनी ज़बरदस्त हो आपके खाने का मज़ा भी उतना ही ज़्यादा आता है। तो यहाँ पे प्रेजेंटेशन को अच्छा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे हरी मिर्च जो डाली थी और उसके बाद तो अब बारी आती है हमारी प्लेट को और ज़्यादा खूबसूरत बनाने की। तो और ज़्यादा खूबसूरत हमारी प्लेट किस तरह से बन सकती है देखते हैं। तो इसको और ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए मैंने इसके ऊपर धनिया और अदरक शामिल कर दिया है। तो ये थी हमारी प्लेट की फ़ाइनल लुक। देखें जी कितनी खूबसूरत माशाल्लाह लग रही है और जितनी ये खूबसूरत लग रही है खाने पे भी यकीन जाने इतनी ही ज़बरदस्त थी। आई होप कि आपको आज की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करेंगे। Thank you for watching. अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।